हेलो एबरीबन वेल्कम टु माई चैनल दिप्ती दिपमवड आज हम ग्रामर में टेंस का रूल्स एन एग्जामपल पास्टेंस वाल पॉर्ट हमने इसके पहले देखा था प्रेजेंट टेंस का अल पाट्स अब हम पास्टेंस का अल पार्ट जानेंगे ठीक है तो यह हमारा पार्ट टू होगा पार्ट वन में हमने जाना था प्रेजेंट का पार्ट टू का हमने इसके पार्ट जाने है अब हमने उसके पारे में अच्छे से नहीं जाना है जब पूरे पार्ट क्लियर कर दूंगे फि तो यहाँ पे सबसे पहरे लिख लीजिए Past Tense Tense का दूसरा पार्ट Past, तीन पार्ट होते हैं Present Tense, Past and Future Tense तो हम Past Tense का Present का जान लिए पास्ट का जानेंगे तो Past Tense में देखिए क्या होता है इसका A Part A Part होगा आपका Past Indefinite Same ही होगा जो हमने उसका किया था वही चीजिसका भी होगा B Part में होगा Past Continuous Tense C Part में होगा Past Perfect Tense Continuous Tense देखिए सेम चीज है हमने Present में उसमें अच्छे से बताया है जिसमें नहीं देखा पहली बार देखे रहे हो वो प्लेलिस्ट में जाके इसके पहले पार को देख लेंगे तो सेम ही होता है यहां पर Present हो गया तो यहां पर Past Past हो गया बाकी सब है पास्ट Indefinite Tense, Past Continuous Tense, Past Perfect Tense, Past Perfect Continuous Tense इसका हमने पास्ट Tense के सारे पार्ट को जान लिया अब मिलेंगे नेक्स वीडियो में फीचर के साथ जबी पूरे खतम हो जाएंगे फिर हम Past Present Tense एक साथ Examples और Translate के साथ समझेंगे अच्छे से क्या की लिए होता गया ठीक है उनके Rules भी समझेंगे और उनके Formulas के अदर जिसके Basis पे आप कभी भी कोई भी Grammar Solve Easily कर लोगे तब तक ही मिलेंगे फिर नेक्स वीडियो में बाबाएं थैंक यू